पश्चिमी भारत का मध्यांचल जहां पाहाडियां हैं जहां नदियां बहती हैं जहां कभी सघन वन हुआ करते थे पर अब उतने नहीं हैं इस अंचल की सीमा दोर तक फैली है अरावली, विंध्याचल, सत्पुड़ा और पश्चिमी घाट का उत्तरी सीमान्त जिसके परवत हैं इस अंचल में समाई हैं राजस्थान, मध्यप्रदेश, गुजरात और महराश्ट्र के कुछ भुभाग मध्यप्रदेश का पश्चिमी भाग, यानी रतलाम, धार, पूर्व निमार, पश्चिमी निमार, बढ़वानी और संपून ज्छाबुआ यही वो इलाका है जहां के जंगलों, पहाडों में बस्ती है एक जंजाती, जिसे भील जंजाती की संग्या प्राक्त है यहां उनके फलिये हैं, गाओं हैं, उनकी अपनी एक अलग दुनिया है उनके अपनी जीवन आदर्श हैं उनकी अपनी एक विलक्षन और आदिम दुनिया है भील, स्वयम में प्रकृती की जीवन्त कहानिया हैं इसी लिए वे स्वयम को प्रकृती पुत्र मानते रहे हैं लेकिन इतिहास गवाह है, शोशन एक अभिशाप की तरह इस जनजाती की साथ जुड़ा रहा दुखसुक की धूप छाओं, उसके अंधेरे उजाले में ये जनजाती जीती रही इस जनजाती का अपना एकितिहास है, उनकी अपनी अनेक गाथाएं हैं इन्ही प्रकृती पुत्रों के जीवन ने, उनकी गाथाओं ने अनेक कवियों और साहित्यकारों को आकरशित किया चित्रकारों ने कैनवास पर उनके चित्रों केरे और गीतकारों ने उनके गीत काए समाश शास्त्रियों ने उन पर अनुसंधान किये ऐसे में इस मरन आता है वर्तमान युक के हिंदी के उन दो मुर्धन्य कवियों का जिन्होंने भील जन जीवन को शब्द देती सशक्त और मार्मिक कविताईं रची इन में से एक है युक सहिता के गायक कवी मनीशी डॉक्टर शिब मंगल सिह सुमन जिनकी वाणी जिनकी कविताईं आज भी मशाल जलाती अंधेरे को चनौती देती हैं भील आदिवासियों के जीवन पर आधारित सुमन जी की एक प्रसिद्ध कविता है कटे अंगूठों की बंदनवारी आईये जाने इस कविता का जन्म कैसी हुआ मैंने जाबूआ आदिवासियों में अली राजपर्म जाके देखा कि वहां के भील जो निशाना लगाते हैं आज भी जो तीर चलाते हैं तो हमको अराम के उप्याद आगई तीर तरकष दिजे चलाते हैं इतना बढ़िया निशाना मारते हैं कि दस में दस तो मारी लेंगे नहों तो आठ तो निशाना मार ही लेंगे एक दो मिस हो तो बिस हो चूकते नहीं अचूक मारते हैं मैंने दिखा वह अंगूठा नहीं लगा रहे हैं मैं चौक गया कि बिना अंगूठा थीर कैसे चल सकता बिना अंगूठा तो एक पत्र चिठ्षी लिखना मुश्किल मैं एक महान रिष्ण ने जो इनाम देना चाहिए था कि तुने विना किसी शिक्षन के गजब कर दिया आरचरी में धनुष विद्या में, तु इनाम था कि दक्षिनाम उसका अंगूठा मांग लिया, दिल दहल जाता है सोच करके कि इसको पुरसकार मिलना चाहिए इसको दंड मि योग ने करते हैं, मैं दहल गया, उसी पर करता है, कटे अंगूठों की बंदनवारें, कटे अंगूठों की बंदनवारें बांधे, सरसंधानों के जलसे मनाते तुम, विके द्रूनाचारियों के अभियाती मुल्यों पर दुरधर महा भारत के थोथे गान गाते तुम, त अंगुलियों से ही साधता आचुक लक्ष आहत अस्तित्तुका। जीवित है जजीविशा सौसो अभावों बीच सदियों को रौंद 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 की छाती पर। अस्ता आधि वासियों की अप्रतिहत अप्रगल्भ जूम रही दरीविकार सदियों के आरपार महुओं के मस्ती में। हल्की हरारत से प्रस्पुत होते ही होती हराम नी्द हस्तना पर वासियों की, हल्की हरारत से प्रस्परित होते ही होती हराम नेंद हच्चना परवाशियों की विश्मित अवाक मुबाय सब तक ते खड़े दुर्दम जुलंत एक लग्जी चुनौतीन आज का हर भील युवा अपनी स्वाभिमान के साथ जीते कुछ ऐसे ही अभिशाब भोगने को विवश है बुद्धिवादी अब संस्कृती का शिकार है इसी तरह भील युवतियां और भील नारियां जिनके आसपास भी अगनी शिखाएं हैं जिनके अपनी विवश्टाएं व्यथाएं हैं पहाड़, जंगल, खेत, खलिहान ही उनकी जीवन अंग हैं लेकिन भील नारियों का अपना एक विशेश सौंदर्य, अपनी एक विशेश छबी है शरीर पर विभिन आकरती वाले गुदे, गुदने तथा चांदी कांसों के गहनों से सजी कलपना शील आँखों वाली भील युवतियां जब रित्य गीतों में निमग्न हो जाती हैं तब भले रात ढल जाए उनके पैर नहीं थमते व्यथाओं के बीच भी उनमें उत्सवी हंसी होती है एक विशेश जीवन शैली और आनंद होता है सुप्रसिद्ध कवी डॉक्टर रामकुमार चतुर्वेदी चंचल भील जन्जाती बहुल मध्रदेश के बढ़वानी जिले में रहे वहीं उन्होंने अपनी प्रसिद्ध कावेकृती भील की रानी की रचना की जिसमें के उन्होंने उसी सर्वहारा भील नारी की अंतर व्यथाओं को और उसके उनमुक्त जीवन को सार्थक शब्द दिए तो इसमें आदिवाजियों का परिवेश भी है और आदिवाजियों की जिवन पद्धती भी है जो खरीबी है, जो उनमुक्तौता है, और जो शक्रीजदिन है और उन भुले भाले और असूंदर दिखने वालोगों के जीवन का जो सूंदर है उसको देखने का मैंने प्रयास इसमें किया है अब ये कविटा आप लोग सुनें खड़ी खेत में मुस्काती है किसी भील की रानी खड़ी खेत में मुस्काती है किसी भील की रानी चारों और खड़े हैं परवत उंचे सीश उठाए उधर खेत में खड़ी हुई वह अपनी फसल रखाए शाम वदन पर उसके काले स्याह केश बिखरे हैं जैसे कोई घटा हवा के जोंकों में जहर आई कूक रही कोयल पंचम में यह सब्तम्में गाती उधर खिले वनफूल इधर खिल खिल कर मुस्काती उधर हवा में फसल जूमती फूटी पड़ती बालें अंग-अंग से इसके फूटी पड़ती इधर जवानी खड़ी खेत में मुस्काती है किसी दील की रानी इसकी बाहें नहीं कमल की नाल सरी की कुमल इसकी बाहें पुष्ट नीम की शाखाओं सी शामल इसकी बाहें पुष्ट नीम की शाखाओं सी शामल इसकी आखें इसकी आखें भीत मर्गी सी नहीं विकल या चंचल इसकी आखों में संध्या के धीर सामले बादल इसकी चितवन में हैं तीखे तीर नतेज कटार, एक जोती है, ठू लेती है जो प्राणों के तार, तो हंस गामिनी या गजगामिनी इसे नहीं कह सकते, इसकी गती जंगल के जर्नेसी अल्लड मस्तानी, खडी खेत में मुस्काती है, किसी भील की रानी, बार बार श्रम की सांसों से फूल रहा है सीना, और शीश पूल पहना देता है बारम बार पसीना, श्रम ही है श्रंगार, शक्ती ही इसकी सुंदरता है, उपजाव मित्ती का हरकन, इसके लिए नगीना, उंचे महल निशावर हैं, इसकी फूटी कुटिया पर, मनमय पलंग निशावर हैं, इसकी तूटी खटिया पर, कंचन पात्र निशावर हैं, इस माटी की हाड़ी पर, मोटर का निशावर होती, तुछ बैल गाड़ी पर, यह अपने को कम न समझती किसी महारानी से, इसका राजा इसे बुलाता जब सेना बानी से, तो प्रियको देख, उमर उठती यह, सावन की बदली सी, और शाम अधरों में जाती कौद हसी बजली सी, चंदर मुखी यह नहीं कि यह कजरारी बदली सी, मन इसका भीगे सावन सा गती इसकी बजली सी, माल कौशा तुवा व्याक के उसवर नगरों में होंगे, गुमज रही है यह निर्जन में देहाती कजली सी, बल खाती नकलाई, इसको नाजन नखरे आते, शीत ग्रीश्म वर्शा के मौसम इसको नहीं सताते, वन देवी सी भीगा करती वर्शा की जड़ियों में, तापस बाला सी तपती है, आतप की घड़ियों में, चंद मुर्गियां, भेड़ बकिरियां, इसकी सखिया प्यारी, फटे वस्तर कांसे के गहने, यही संपदा सारी मावस की अंधियारी हो, यह धुली चांद नहीं रातें, यह मडवे पर बैठ किया करती तारों से बातें, जंगल के फूलों के मूँ को चूम हवा आती है, गोफन गुमा गुमा कर नूचे सर में यह गाती है, गीतों ही गीत फूल सिहर कर आँख खोल उठते हैं, उठता है टपरे से खनवर बाद, दुआ बल खाता और कुआ वरंदावन के पंघड जैसा बन जाता, दूर खेट की पगडंडी पर, यह होसला ताजा दनुश्वांड से सचकर आता भील वधू का राजा, यह राजा राजा रानी की मेड़े हैं सिमवासन, राजनीटी के नाम यहा है अपना पन, भूला पन, हाथ पाउं इनकी सेना हैं, मन इनका सेना इए, अन्न दान दुनिया को देते हैं, यह भूधर दानी, अना यासी भील संपरदा पाजाता मन वानी, मुहमत इनका दाब की जब हूच देटी, उसकी रानी अखबारों में इस रानी के चित्र नचप पाएंगे, इतिहासों के प्रिष्ट नए इसका लेखा बतलाएंगे, यह मुम्ताज इसी जंगल में घुटकर दह जाएगी, ताज महल की जगे खेत की मिट्टी रह जाएगी, चिंताओं से मुक्त खडी वह आज आम के नीच वहीं बोर्षी ज़र जाएगी एक दिवसन जानी, खडी खेत में मुश्काती है किसी भील की रानी प्रक्रती की गोद में जन में ये आदिवासी सच्मुझ प्रक्रती पुत्र हैं, जहां एक तरफ ये प्रक्रतिक संसाधनों से ही अपने लिए सब कुछ जुटाते हैं, वहीं दूसरी ओर प्रक्रती के संरक्षन के लिए अपना सब कुछ नचावर करने के लिए भी तैयार प्रक्रति और इन आदिवासियों के बीच का ये रिष्टा स्वार्थवश नहीं है, बलकि ये दोनों के बीच के प्रेम और सौंदरी को प्रदर्शित करता है, हालां कि आधुनिक चमक दमक से इनका जीवन भी प्रभावित हुआ है, लेकिन इनकी मूल संस्कृति, रीति रि लेकिन आदिवा स्वादस प्रेम प्रेमाफ्स का ये प्रोड्वी लेकिन आदिए झाप से लाता है, ये लेकिन आधिकता हुआ है, बलकि दोड़ित है, ये रिएनदोर्दिता इनकी ऊव्रिवीतितनकी मूल्ऴयक, प्रोड़वक मुए रिरेग्प्याश के दिए्श झाल